नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आचार्य चाणक्य ने अपने Chanakya niti ग्रंथ में बताए हुए ऐसी दो चीज़ों के बारे में, जो दो चीज़ें एक बुद्धिमान व्यक्ति कभी भी किसी को नहीं देता है और अगर देता भी है तो बहुत सोच समझ कर देता है। तो दोस्तों, अगर आपको जानना है कि कौन सी है ऐसी दो चीज़ें जो एक बुद्धिमान व्यक्ति कभी भी किसी को नहीं देता है, तो यह सब जानने के लिए आज की इस वीडियो को आप पूरा अवश्य देखें। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है स्वप्निल और आप देख रहे हैं आपका ही YouTube channel all info update. सबसे पहली जो चीज़ है वह कौन सी है दोस्तों कि टाइम यानी कि समय। तो दोस्तों आपको तो पता होगा कि बुद्धिमान व्यक्ति को समय की अहमियत यानी कि समय का महत्व पता होता है, इसलिए जो बुद्धिमान व्यक्ति होता है वो फालतू के चीज़ों में अपना समय बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करता है। और जो बुद्धिमान व्यक्ति होता है वो अपना खुद का समय किसी भी फालतू व्यक्ति को नहीं देता है, यानी कि जो व्यक्ति नकारात्मक विचार सोचता है, जो व्यक्ति थकेला है, तो ऐसे व्यक्ति को जो बुद्धिमान व्यक्ति होता है वो अपना खुद का समय बिल्कुल भी नहीं देता है। पर जो सकारात्मक विचार सोचता है, यानी कि जो व्यक्ति अपने खुद के भविष्य के लिए सकारात्मक विचार सोचता है, जो कभी भी थकेला नहीं रहता है, जिसके अंदर आलस बिल्कुल भी नहीं रहता है, तो ऐसे व्यक्ति को बुद्धिमान व्यक्ति अपना समय ज़रूर देता है और ऐसे व्यक्ति के साथ बुद्धिमान व्यक्ति अपना समय अवश्य बिताता है। तो दोस्तों आप इस बात को ध्यान में रखिए। जो दूसरी चीज़ है वह कौन सी है दोस्तों कि ज्ञान यानी कि नॉलेज। तो दोस्तों आपको तो पता है कि बुद्धिमान व्यक्ति के पास बहुत सारा ज्ञान होता है, पर बुद्धिमान व्यक्ति अपने पास जो ज्ञान होता है वो किसी भी ऐरे गहरे फालतू व्यक्ति को नहीं देता है, क्योंकि दोस्तों बुद्धिमान व्यक्ति के पास जो ज्ञान होता है उसका महत्व उस बुद्धिमान व्यक्ति को पता होता है। इसलिए बुद्धिमान व्यक्ति ऐसे ही व्यक्ति को अपना ज्ञान देता है जिस व्यक्ति को उस ज्ञान का महत्व पता होता है। और बुद्धिमान व्यक्ति कभी भी किसी भी आलसी और नकारात्मक सोचने वाले को अपना ज्ञान बिल्कुल भी नहीं देता है। तो दोस्तों आप इस चीज़ को ध्यान में रखिए।